दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक रहने वाला है जीएसटी में इनपुट टैक्स क्या होता है और आउटपुट टैक्स क्या होता है। तो दोस्तों जो नए अकाउंटेंट होते हैं उनके माइंड में ये कन्फ्यूजन है जो बना रहता है कि हम इनपुट टैक्स किसको बोलते हैं, आउटपुट टैक्स किसको बोलते हैं, कितना टैक्स हमें हमारी बुक्स को देख के पता करना है भी कितना हमें जीएसटी टैक्स डिपॉजिट करवाना है, या फिर हमारा जो जीएसटी का जो टैक्स है वो ऑलरेडी गवर्नमेंट के पास एडवांस में जमा है। किस तरीके से दोस्तों हम आईजीएसटी को सीजीएसटी, सीजीएसटी को एसजीएसटी टैक्स में ट्रांसफर करते हैं। तो दोस्तों अगर आप एक नए अकाउंटेंट हो, Tally को और अकाउंट्स में अपना जो नॉलेज है और ज़्यादा इंक्रीज करना चाहते हो तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, क्योंकि सारी बातें आज हम इसी वीडियो में प्रैक्टिकली सीखने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ इसे शेयर भी जरूर कर देना। अगर आपने दोस्तों हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ में बेल आइकन का बटन भी जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि हम इस चैनल पर Tally सॉफ्टवेयर और बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अपलोड करते रहते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों हमने ये जो कंपनी हमारी क्रिएट की हुई है इसमें हमने कुछ सेल की और परचेज की हमने ट्रांजैक्शन की एंट्री करके रखी हुई है। तो सबसे पहले हम एक बार उन एंट्री को हम देखेंगे। तो एंट्री को देखने के लिए दोस्तों हम सबसे पहले प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पर जाएंगे। तो यहाँ पर आपको ये परचेज भी वैल्यू भी आपको नज़र आ रही है और यहाँ पर सेल भी नज़र आ रही है। तो दोस्तों परचेज पे जो हम टैक्स पेड करके आते हैं वो हमारा इनपुट टैक्स होता है, और जो हम कस्टमर से आगे टैक्स चार्ज करते हैं वो हमारा आउटपुट टैक्स होता है। तो दोस्तों हमें इनपुट और आउटपुट की कहानी हम एक्सेल में इस चार्ट के थ्रू समझेंगे कि हमें कैसे पता करना है। वैसे तो हमें सॉफ्टवेयर से भी पता लग जाता है भी हमारा जो टैक्स है वो डिपॉजिट हमें करवाना है या फिर हमारा एडवांस में गवर्नमेंट के पास जमा है। तो दोस्तों जैसे कि हमारे पास ये कि विश्वकर्मा ट्रेडिंग कंपनी से इनवॉइस आया है। अब हमने ये विश्वकर्मा ट्रेडिंग से ये कुछ पार्ट्स हमने परचेज किए हैं। अब आपके पास गुड्स कुछ भी हो सकता है और उसका जो टोटल वैल्यू है उस इनवॉइस की वो एक लाख तेरह हजार तीन सौ निन्यानवे रुपये और नाइन्टी नाइन पैसा है, यानी कि लगभग एक लाख तेरह हजार चार सौ रुपये का ये इनवॉइस हमारे पास आया है। और जो हमने ये गुड्स परचेज किए तो उस गुड्स में से टोटल वैल्यू में से जो वास्तविक जो सामान की जो वैल्यू है, एक्चुअल जो वैल्यू है वो एक्चुअल में यही रहती है भी छियानवे हजार एक सौ एक रुपये और सिक्सटी नाइन पैसा। और जो डिफरेंस है इसका सत्रह हजार दो सौ अठानवे रुपये और तीस पैसे ये हमने ऑलरेडी टैक्स के रूप में पे किया है। तो यानी कि जब हम हमने इस विश्वकर्मा ट्रेडिंग कंपनी को एक लाख तेरह हजार चार सौ रुपये की पेमेंट करेंगे तो इसका मतलब ये हमने इसके साथ में ये टैक्स भी पेड किया है, टैक्स की अमाउंट भी हमने पेड करी है। तो दोस्तों जब भी हम कोई परचेज करते हैं गुड्स तो हमें जो टैक्स लग के आता है, अब जैसे कि इसमें हमें भी आठ हज़ार छः सौ उनचास रुपये पंद्रह पैसे हमें सीजीएसटी टैक्स हमने पे किया है और सेम यही आठ हज़ार छः सौ उनचास रुपये और पंद्रह पैसे हमने एसजीएसटी के रूप में टैक्स पे किया है। तो अब ये जो टैक्स है अब हमारे लिए ये इनपुट टैक्स बन चुका है और इसकी एंट्री हमने हमारे सॉफ्टवेयर में करके रखी हुई है। सेम वही इनवॉइस की एंट्री हमने परचेज वाउचर में करी है। तो इसमें भी आप देख रहे हो सेम वही कहानी है, भी सेम वही छियानवे हज़ार एक सौ एक रुपये और सिक्सटी नाइन पैसा, और यही आपको यहाँ पर भी सेम टैक्सेबल वैल्यू जो नज़र आ रही है। और वो भी हमने टैक्स की अमाउंट भी आठ हज़ार छः सौ उनचास रुपये पंद्रह पैसे और आठ हज़ार छः सौ उनचास रुपये पंद्रह पैसे सी जी एस टी और एस जी एस टी के रूप में एंट्री करी है। तो यानी कि अब ये जो टैक्स हमारा परचेज पे हमने जो टैक्स पे किया है हमारे सप्लायर्स को, तो वो हमारे लिए इनपुट टैक्स बन गया है। तो अब इस इनवॉइस की एंट्री हम इसको एक्सेल में चार्ट में सबसे पहले करके देखेंगे कि हमारा जो टोटल है, तो दोस्तों हमने केवल एक ही परचेज की एंट्री हमने करके रखी हुई है यहाँ पे, सिर्फ इनपुट और आउटपुट को समझने के लिए। तो इस तरीके से जितने भी हम परचेज करते जाएंगे वो सारा हमारा जितना भी टैक्स हम पेड करते आ रहे हैं वो हमारा इनपुट में ऐड होता रहेगा। तो दोस्तों हमने एक इनवॉइस परचेज किया और इस इनवॉइस में छियासी सौ उनचास रुपये पंद्रह पैसे हमारा टैक्स हमने पे किया है। तो दोस्तों यहाँ पर भी मैंने एक लिखा हुआ है भी इनपुट टैक्स हम किसको बोलते हैं, tax paid on goods purchase, यानी कि जब परचेज करते हैं जो टैक्स हमने पे किया वो हमारे लिए इनपुट टैक्स होता है, और जो tax charge on goods sale, यानी कि जो हमने हमारे कस्टमर को जो सेल किया है उस पर जो हमने टैक्स चार्ज किया वो हमारे लिए आउटपुट टैक्स बनता है। तो कई स्टूडेंट्स के मन में एक कन्फ्यूजन रहता है भी हमने गुड्स को सेल किया है तो सेल किया तो पैसा हमारे पास आया है, तो पैसा हमारे पास आया तो जो टैक्स हमारे पास आया वो हमारे लिए इनपुट बनता है। ऐसा नहीं होता, हमने जो कस्टमर से चार्ज किया वो हमारे लिए आउटपुट टैक्स होता है। तो इस तरीके से हमारा ये सीजीएसटी टैक्स और इतना ही हमारा एसजीएसटी टैक्स बनेगा। तो दोस्तों ये तो था इनपुट टैक्स, और अब हम बात करते हैं आउटपुट टैक्स की। तो आउटपुट टैक्स में हमने यहाँ पे सेल किया हुआ है, तीन इनवॉइस हमने सेल किए हैं। तो दोस्तों तीनों सेल की अगर इनवॉइस की हम बात करें तो एक ये इनवॉइस है इनवॉइस नंबर वन, इसमें हमने सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स हमने चार्ज किया हुआ है आठ सौ पंद्रह रुपये चालीस पैसे और आठ सौ पंद्रह रुपये चालीस पैसे का। इस तरीके से हमारे पास एक सेकंड इनवॉइस है, इसमें भी हमने सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स चार्ज किया हुआ है। और उसके बाद में जो तीसरा इनवॉइस है ये हमने आउट ऑफ स्टेट ट्रांजेक्शन करी है, तो हमने इस पर आईजीएसटी टैक्स लगाया है। तो इसकी कैलकुलेशन हम किस तरीके से करेंगे, तो दोस्तों सबसे पहले हम पूरा टैक्स की जो कैलकुलेशन है उसको हम देखेंगे। तो टैक्स की कैलकुलेशन दोस्तों अगर आपको इनवॉइस ज़्यादा तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होएगी इनवॉइस टू इनवॉइस आपको सीजीएसटी और एसजीएसटी अमाउंट लिखने में। तो इसके लिए हम बैलेंस शीट पर जाएंगे और बैलेंस शीट पे जाने के बाद आपको करंट लायबिलिटीज में ये ग्रुप आपको शो होगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस का। इस पर हम इंटर प्रेस करेंगे, सीजीएसटी पे हम इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर भी आपको ये देख रहे हो सीजीएसटी टैक्स, आईजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स के लेजर यहाँ पर भी आपको शो हो जाएंगे। इंटर मारेंगे, ये हमारा जो डेबिट साइड का जो अमाउंट आपको शो होगी वो हमेशा आपकी इनपुट रहेगी और जो क्रेडिट साइड का जो टैक्स रहता है वो आउटपुट रहता है। अब ये सत्रह सौ बयालीस रुपये का जो दो इनवॉइस थे उसकी वैल्यू आ चुकी है इनवॉइस नंबर एक की और इनवॉइस नंबर दो की। तो यानी कि हमारा जो टोटल सीजीएसटी टैक्स है वो सत्रह सौ चौबीस रुपये और बाईस पैसे है। तो हम यहाँ पर भी लिखेंगे सत्रह सौ चौबीस रुपये और बाईस पैसे, तो सेम ही हमारा एसजीएसटी टैक्स भी बनेगा। अब लेकिन अब हमारे पास आउट ऑफ स्टेट भी ट्रांजैक्शन हमने करी है तो उस पर हमने आईजीएसटी टैक्स है जो चार्ज किया हुआ है जो इनवॉइस नंबर तीन के थ्रू में था। तो यानी कि अब जो आउटपुट टैक्स है वो हमारा एक ही अमाउंट है सत्रह सौ पिचहत्तर रुपये और बावन पैसे की। तो ये सत्रह सौ पिचहत्तर रुपये और बावन पैसे। तो हालांकि हमारी जो परचेज है वो आईजीएसटी के नहीं, हमने आउट ऑफ स्टेट से परचेज नहीं किया, लेकिन हमने सेल करी है आउट ऑफ स्टेट में। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये चीज़ देखेंगे भी हमारा जो टैक्स है वो गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाने वाला बनता है या नहीं बनता। तो दोस्तों अगर आपका इनपुट टैक्स ज़्यादा है और आउटपुट टैक्स अगर आपका कम है तो आपको डिपॉजिट करवाने की ज़रूरत नहीं है। तो हम कैसे कैलकुलेशन करेंगे, डिफरेंस हम चेक कर लेंगे दोस्तों। जितना इनपुट टैक्स है उसमें हम आउटपुट टैक्स को माइनस कर देंगे और सेम यही प्रक्रिया हम यहाँ पर भी करेंगे एसजीएसटी टैक्स, और इसमें से जो आउटपुट टैक्स है वो हम माइनस कर देंगे। और अब आप देख रहे हो हमने जो सीजीएसटी टैक्स और एसजीएसटी टैक्स है वो हमारा गवर्नमेंट के पास ऑलरेडी है जो ज़्यादा डिपॉजिट है। तो दोस्तों इसका सही फॉर्मूला हम आउटपुट में से माइनस है जो इनपुट करेंगे, output tax minus input tax. अगर आपका टैक्स यहाँ पर आउटपुट ज़्यादा होता इनपुट कम होता तो आपको जो डिफरेंस जितना भी आएगा वो डिपॉजिट करवाना पड़ेगा। लेकिन अब बात आती है आईजीएसटी टैक्स की। लेकिन अब आईजीएसटी टैक्स में इनपुट तो कुछ है नहीं, लेकिन सारा का सारा आउटपुट है, तो क्या हमें ये जो टैक्स है वो गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाना पड़ेगा? तो दोस्तों ये हमें जो गवर्नमेंट जो टैक्स है, अब हमारा अगर आउटपुट माइनस इनपुट करें तो हमारा ये आउटपुट की लायबिलिटीज बन रही है यहाँ पर। लेकिन दोस्तों अभी हमें ये आईजीएसटी को डिपॉजिट करवाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो आईजीएसटी की जो टैक्स की अमाउंट होती है वो हमारी इस एसजीएसटी अमाउंट के अंदर एडजस्ट हो जाएगी। अब कैसे हो जाएगी उसको हम देखेंगे दोस्तों। कि अब सत्रह सौ पचहत्तर रुपये हमारा आउटपुट बन रहा है आईजीएसटी टैक्स के रूप में, लेकिन यहाँ पे छः हज़ार नौ सौ चौबीस रुपये और नाइन्टी थ्री पैसे हम गवर्नमेंट से ऑलरेडी मांग रहे हैं, तो जो डिफरेंस है वो इसमें एडजस्ट हो जाएगा। दोस्तों इसको एडजस्ट करने के लिए हम क्या करेंगे भी जो हमारी अमाउंट है वो अब सिक्स नाइन सत्रह सौ पचहत्तर पॉइंट बावन यहाँ पर हमारा जीरो रह जाएगा, अब यहाँ पर भी जीरो हो जाएगा। तो अब हमारी जो नेट टैक्स की लायबिलिटीज रह जाएगी वो सीजीएसटी में से अगर हम प्लस करेंगे तो अब इसका मतलब हो जाएगा, और जो हमारा अब यहाँ पर देख रहे हो, अब ये जो सीजीएसटी की जो अमाउंट है आपकी, अब ये जो सीजीएसटी की अमाउंट अब आप गवर्नमेंट के पास पाँच हज़ार एक सौ उनचास रुपये और इकतालीस पैसा एक्स्ट्रा आपका गवर्नमेंट के पास जमा पर है और एसजीएसटी के रूप में आपका छः हज़ार नौ सौ चौबीस रुपये और नाइन्टी थ्री पैसा आपके गवर्नमेंट के पास में जो एडवांस जमा पड़ा है, क्योंकि जो आउटपुट था आईजीएसटी का उसको हमने इस सीजीएसटी टैक्स के अंदर एडजस्टमेंट कर लिया है। यानी कि अब जो सीजीएसटी आईजीएसटी है वो भी एक तरीके का सेंटर का टैक्स होता है और सीजीएसटी टैक्स है वो भी सेंटर का टैक्स होता है। तो हमने सेंटर के टैक्स को एक तरीके से सेंटर के टैक्स में एडजस्टमेंट कर दिया है। तो इस तरीके से अगर हमें ये बुक्स में जो अगर एंट्री करनी पड़े तो बुक्स में एंट्री हम किस तरीके से करेंगे, इसकी भी जर्नल एंट्री हम करेंगे। वाउचर पर हम जाएंगे, एफ सेवन यूज़ करेंगे। अब हमने आईजीएसटी टैक्स जो हमारा क्रेडिट में आ रहा था उसको हम वापस हम डेबिट कर, डेबिट करेंगे सत्रह सौ पचहत्तर रुपये बावन पैसे और सीजीएसटी टैक्स को हम यहाँ से अब करेंगे क्रेडिट। तो अगर हम अब नेट टैक्स अगर देखें भी गवर्नमेंट के पास हमारा नेट टैक्स है जो कितना डिपॉजिट है, तो अगर इन दोनों का अगर हम यहाँ से प्लस करेंगे तो यानी कि बारह हज़ार और चौहत्तर रुपये चौंतीस पैसे टोटल हमारा गवर्नमेंट के पास है जो एडवांस में टैक्स अभी जमा पड़ा है। अगर आप बुक्स में देखें यानी कि हम Tally सॉफ्टवेयर में देखें तो कितना हमें अमाउंट शो होगा। बैलेंस शीट पर हम जाएंगे और बैलेंस शीट पे जाके अगर आप ड्यूटीज एंड टैक्सेस देखोगे तो यहाँ पर भी आपको बारह हज़ार चौहत्तर रुपये और चौंतीस पैसे ही शो करेगा। यहाँ पर आपको माइनस में नज़र आ रहा है और वहाँ पर भी हमारा ये माइनस में ही है बारह हज़ार चौहत्तर रुपये और चौंतीस पैसे। तो अगर दोस्तों यहाँ पर प्लस में आ जाए यानी कि ये जो माइनस का निशान अगर यहाँ से हट जाता है तो आपका जो जितना भी अमाउंट यहाँ पर शो करेगा वो सारा का सारा आपको पैसा गवर्नमेंट को डिपॉजिट करवाना पड़ेगा अलग अलग हेड वाइज, यानी कि आपका सेंटर का टैक्स कितना बनता है, स्टेट का कितना बनता है या फिर आईजीएसटी का टैक्स कितना बनता है। तो दोस्तों अब हमारे कुछ इनवॉइस में हम चेंजिंग करते हैं आउटपुट टैक्स को बढ़ाने के लिए। अब जैसे कि हमारे पास ये सेकंड इनवॉइस है, हम यहाँ पर कुछ जो अमाउंट हमारी यहाँ पर बढ़ा देते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पे पचास पचास हज़ार रुपये की हम यहाँ पर चेंजिंग कर देते हैं। तो जैसे हम चेंजिंग करेंगे तो अब हमारा जो सीजीएसटी टैक्स है और एसजीएसटी टैक्स है इसकी अमाउंट भी अब इंक्रीज होगी यहाँ से। तो अब हमारा देखते हैं जो टैक्स है वो कितना बनता है। तो वापस हम बैलेंस शीट पर जाएंगे तो बैलेंस शीट में आप देख रहे हो जो पहले यहाँ पर माइनस का जो निशान आ रहा था अब वो माइनस का निशान हट के ग्यारह हज़ार तीन सौ आठ रुपये और दो पैसे क्रेडिट हो चुका है, यानी कि अब ये पैसा हमें डिपॉजिट करवाना पड़ेगा। अब किस सीजीएसटी में कितना जमा करवाना पड़ेगा और एसजीएसटी में कितना जमा कराना पड़ेगा इसको हम देखते हैं। इसका एडजस्ट हम करेंगे, ड्यूटीज एंड टैक्सेस पर जाएंगे हम और वापस अगर सीजीएसटी टैक्स की हम वैल्यू देखें टोटल तो हमारी जो सीजीएसटी टैक्स है अब हमारा जो आउटपुट है वो अब तेरह हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये बन चुका है। तो ये सत्रह सौ, ये तुम्हारी जो एडजस्टमेंट की एंट्री करी थी वो थी हमारी, और जो एक्चुअल में जो सेल का जो टैक्स बनता है वो हमारा तेरह हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये और चालीस पैसे है। तो यहाँ पर हम चेंज करेंगे तेरह हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये तेरह हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये और चालीस पैसे। तो दोस्तों सेम इतना ये बनेगा तेरह हज़ार चार सौ पंद्रह रुपये और चालीस पैसे। तो अब आप देख रहे हो यहाँ पर जो टैक्स I G S T tax है उस पर हमने कोई चेंजिंग नहीं करी है, तो वो तो आउटपुट हमारा इतना ही रहेगा। तो अब हमारा जो यहाँ पर जो टैक्स आपको नज़र आ रहा है ग्यारह हज़ार तीन सौ आठ रुपये का, और एक्सेल में भी आपको अब ग्यारह हज़ार तीन सौ आठ रुपये पहले जो यहाँ पर माइनस में आ रहा था अब वो भी प्लस में हो चुका है। तो अब ग्यारह हज़ार चार सौ आठ तीन सौ आठ रुपये जो दोस्तों जो आपका टैक्स की आउटपुट आपकी लायबिलिटी जो बनी है उसमें आपको पैंसठ सौ इकतालीस रुपये और सत्तर पैसे तो सीजीएसटी का टैक्स जमा कराना पड़ेगा और सैंतालीस सौ छियासठ रुपये पच्चीस पैसे एसजीएसटी का टैक्स आपको डिपॉजिट करवाना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरीके से हम सीजीएसटी को आईजीएसटी की अमाउंट है वो सीजीएसटी में, और जो सीजीएसटी की जो अमाउंट अगर कोई लायबिलिटी बचती है तो हम उसको एसजीएसटी टैक्स में ट्रांसफर करके हमारा टैक्स है जो नेट टैक्स की जो कैलकुलेशन होती है, जो इतना हमारा लायबिलिटीज है या एडवांस है, उसकी कैलकुलेशन हम कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो, नॉलेजेबल लगी हो, वीडियो से कुछ अगर सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी जरूर कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी तरीके की और भी प्रैक्टिकल वीडियो लाते रहेंगे दोस्तों। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।